हेलो एवरीवन वेलकम बैक टो अवर चैनल सो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पाकिस्तानी वेलबेट सूट के डिजाइन सोर आइडियास के बारे में जैसा कि आप लोगों को पताई है वेलबेट फैपरी काफी जादा ट्रेंड में है और विंटर सीजन में आपको वेलबेट का सूट कोई ना कोई देखने को मिली जाएगा अगर आप भी एक अच्छी लुक की तलाश कर रही है तो आप इस वीडियो के इन तक जरूर देखना इसकी बिलकुल मत करना वरना आप अच्छे अच्छे आइडियास को जरूर मिस कर जाएंगे आपको आज की इस वीडियो में वेलबेट सूट के बहुत ही ट्रेंडिंग और बहुत ही सेलेक्टिड आइडियास को दिखाया गया है जिसे आप अपनी पसंद के अकोर्डिंग चूज कर सकती है वैसे तो मार्किट में आपको अच्छे अच्छे टैप्स के सूट देखने को मिल ही जाते है जैसे की पटियाला सूट सलवार, पंजाबी सूट और नाओ इडिस पाकिस्तानी सूट का क्रेस काफी जादा ट्रेंड में चल रहा है वैलवेट सूट गर्ल्स और वुमेन दोनों के लिए ही इस सूट का क्रेस काफी जादा है और साथी साथ विंटर वैडिंग में हमारे पस जादा चोजिस नहीं होती है तो हम ऐसे suit को find करते हैं जो हमें warm भी कर सके तो velvet fabric winter season के लिए best option है आपको different different style में pakके sunny suit के designs देखने को मिली जाएंगे साथी साथ आपको इसमें काफी जादा comfortable भी रहती हैं अगर आप किसी party में जा रही है या फिर आपके घर में कोई function या फिर occasion है तो आप इसे easily carry कर सकती है आप अपनी पसंद का velvet fabric को choose कर सकती है और उससे अपने लिए एक designer suit को ready कर सकती है और अगर आप velvet fabric के name जाना चाहती हो त आप चाहें तो playlist में जाकर winter special की सभी वीडियो को भी देख सकती हो इस वीडियो में आपको जो भी suit दिखाए गए है आपको ready made भी मिल जाएंगे अगर आपको इन में से कोई बी designs या फी pattern पसंद आता है तो आप उसका easily skin shot ले सकती हो ताकि जब भी आप अपने लिए suit को design कर करवाई या फी style करें तो वह skin shot आपकी help कर सके चैनल पर आपको fashion से related daily videos प्रोवाइड की जाती है अगर आपने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं क्या है सो प्लीज इस चैनल को subscribe इस वीडियो को like and family and friends के साथ जरूर शेयर करना ताकि वह भी अच्छ अच्छ थैंक यू तो फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाबाई ची के थैंक्स फोर वाचिंग